नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल सेल्डिफेंस एंड हैल्फ में दोस्तों आज मैं फिर से अपनी एक नई वीडियो लेके आ रहा हूँ जिसमें बच्चों के साथ किट्नैपिंग की घटनाएं होती हैं उन कटनाओं को आप कैसे रोक सकते हैं बच्चे जो कि हमारे बहुत छोटे होते हैं अगर कोई बंदा उनको किट्नैप करने कोशिश करता है तो बच्चे अपने आपको उन किट्नैपर से कैसे चुड़ा सकते हैं आज मैं आपको अपने इस वीडियो में बताऊँगा अलग-अलग तरीके से कि बच्चों को अपने आपको कैसे रिलीज होना है और अपने आपको दुश्मन से कैसे चुड़ाना है धन्यवाद जैहिं तो दोस्तों आपने देखा अगर कोई बंदा किसी बच्चे का इस तरह से मूँ दबाए और यहां से पकड़ के यहां से पकड़ के उसको उठा के ले जाने कोशिश करे मूँ दबाने से बच्चा विल्कुल चीक्स नहीं पाएगा चिला नहीं पाएगा तो बच्चा इस इस्तिती में कैसे बचेगा ये मैं आपको बताता हूँ, देखिए, अब इस इस्तिती में बच्चा बच्चे को पकड़ा गया किटने पड़के दोरा ऐसे, तो बच्चे को क्या करना है, अपने एक हास से उसके मुझ पे मारना है, इस तरह से, ये मुझ पे म मानना है तो बंदा रिलीज होएगा और उसको लाद देके गिरा देना है दोस्तों खेरते हुए बच्चे को अगर कोई किड्नैप करने ही कोशिश करे तो बच्चा अपने आपको कैसे बचाएगा बताता हूँ मैं आपको इस वीडियो में देखा दोस्तों आपने इस वीडियो में मैंने जैसे ही इस बच्ची को अपनी गोद में उठाया इसने मुझे ऐसे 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 मारा और दुश्मन ने रिलीज किया फिर इसने मेरे मेरे में पॉइंट पे मुझे मारके मुझे नीचे गिराया और बचाओ बचाओ करके रिलीज अगर बच्चे को ये टेक्निक आती होगी तो बच्चा इस टेक्निक को अपना के वहां से दुश्मन से रिलीज होके जा सकता है दन्यवाज जैन दोस्तों मैं आज आपको एक मूव और बताता हूँ कि अगर कोई दुश्मन बच्चे को पीछे से इस तरह से पकड़ता है तो बच्चा कौन सी टेक्निक से वहां से निकल सकता है और दुश्मन से छूटके वहां से भाग के जा सकता है देखिए इस वीडियो को दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें जैसे जैसे